अगर आपसे पूछ लिया जाए कि साहब आप तो पहले की तो बातें छोड़ो, आप तो हमें आज वर्तमान में आधुनिक वर्गीकरण के बारे में बता दीजिएगा। और आधुनिक वर्गीकरण को लेकर आप बात करें तो आधुनिक वर्गीकरण के बारे में बात की जाए तो आधुनिक वर्गीकरण के बारे में हम जानना चाहेंगे। तो मित्रों, आधुनिक वर्गीकरण के संदर्भ में हमें पढ़ने को मिला कि आपके आधुनिक वर्गीकरण के आधार पर बात करें तो राजस्थान को चार प्रदेशों में आपके विभाजित कर दिया गया है। तो सब चार प्रदेशों में इसका क्या किया है, विभाजन किया है। और हम चारों प्रदेशों का नाम जानना चाहेंगे, जिसमें आपके नंबर एक पर हम बात करें तो नंबर एक को नाम दिया गया पश्चिमी रेतीला प्रदेश। पश्चिमी रेतीला प्रदेश। दूसरे नंबर पर हम बात करना चाहें तो दूसरा जो भौतिक प्रदेश पढ़ने को मिलेगा वो आपके पढ़ने को मिलेगा अरावली पर्वतीय प्रदेश। और तीसरे नंबर पर जो आपको पढ़ने को मिलेगा वो आपके पढ़ने को मिलेगा पूर्वी मैदानी प्रदेश। और चार नंबर पर जो हम बात करना चाहें तो चार नंबर के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। तो आपके बात कर ली जाती है इस क्रम को लेकर, तो आप कह सकते हैं कि आपके ये जो स्थितियां हैं चार भौतिक प्रदेश, ये आज के वर्तमान के भौतिक प्रदेश देखने को मिलते हैं। और एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो दोस्तों इन चारों भौतिक प्रदेशों के बारे में ही आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो मैं इनको आपको एक बार मैप के अंतर्गत बताता हूं। एक बार ये जान लीजिएगा ये प्रदेश कहां कहां स्थित है और इनके कितने भाग आपको देखने को मिलते हैं। फिर हम एक एक भाग को विस्तार के साथ क्या करेंगे, उसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि इनका संबंध कहां कहां से मिलता है। तो देखिएगा दोस्तों, हम इनके बारे में चर्चा करें तो हमने सबसे पहले देखना चाहा आपकी राजस्थान की स्थिति को।
और दोस्तों राजस्थान की जब स्थिति को देखा तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं ये हमारा राजस्थान देखने को मिलता है। और इस राजस्थान के अंतर्गत हमने पाया मित्रों कि यहां पर आपके एक पर्वतमाला देखने को मिलती है। और ये जो बीच के भाग में ये जो पर्वतमाला मिली हमें, अगर इस पर्वतमाला का जिक्र करें आप तो इस पर्वतमाला को एक नाम से जाना जाता है और साहब इसे कहा जाता है अरावली। तो मित्रों सबसे पहले तो ये जान लीजिएगा कि ये जो आपके सामने अरावली दिखाई दे रही है, ये बीच वाला पार्ट अरावली का है। ये अरावली आपके संपूर्ण राजस्थान को दो समान भागों में, लगभग समान भागों में विभाजित करती है। इस अरावली के इधर वाला जो पार्ट है ये तो कहलाता है आपके पश्चिम भाग में होने के कारण पश्चिमी राजस्थान के नाम से जाना जाता है, जबकि अरावली के इधर वाला जो पार्ट है यह पूर्वी भाग में होने के कारण पूर्वी राजस्थान के नाम से जाना जाता है। तो आपके क्या किया, अरावली के माध्यम से राजस्थान को कितने पार्टों में बांट दिया, दो पार्टों में, एक तो आपके पश्चिमी राजस्थान और एक आपके पूर्वी राजस्थान। सबसे पहले हमने इस पार्ट को देखा तो हमें पता चला ये वाला जो हिस्सा है यह हिस्सा आपके पश्चिमी राजस्थान का है, इसलिए हमने इसको क्या लिख दिया, पश्चिमी। और हमने बात कही और आगे चलकर तो दूसरे नंबर पर हमने जानना चाहा कि हमने यहां पर घूमकर देखा तो चारों तरफ रेत ही रेत था साहब, और रेत की अत्यधिक विद्यमानता होने के कारण इसको हमने कह दिया दोस्तों रेतीला। इसे क्या कह दिया गया, रेतीला। और आपके एक निश्चित भूभाग में फैला हुआ था, इसलिए हमने इसको क्या कह दिया, प्रदेश। और तीनों विशेषताओं को जोड़ दिया और हमारे सामने एक भौतिक प्रदेश बनकर आ गया जिसका नाम था पश्चिमी रेतीला प्रदेश। और राजस्थान का नंबर एक भौतिक प्रदेश मिलता है पश्चिमी रेतीला प्रदेश। अब दो नंबर पर बात करते हैं। ये जो पूरा प्रदेश था इसको कहते तो अरावली थे, लेकिन पूरा पर्वतीय रूप है ये सब, और पर्वतीय स्थिति मिलने के कारण हमने इसे कह दिया पर्वतीय, और एक निश्चित भूभाग में फैला हुआ था इसलिए इसको कह दिया गया प्रदेश। तीनों विशेषताओं को आप जोड़ दीजिए और आपके सामने दूसरा भौतिक प्रदेश मिल जाएगा, और इस भौतिक प्रदेश का नाम है अरावली पर्वतीय प्रदेश। और अगर अरावली पर्वतीय प्रदेश से और आगे बढ़ते हैं तो आपको क्या देखने को मिलता है वो सुनिएगा।
ये देखिएगा कि ये वाला जो आपको क्षेत्र देखने को मिलता है, ये वाला क्षेत्र, इस क्षेत्र को लेकर हम बात करें तो ये वाला क्षेत्र आपके पूर्वी राजस्थान में मिलता है, पूर्वी राजस्थान, इसलिए हमने कह दिया पूर्वी। और समतल भूभाग था, समतल भूभाग को मित्रों कहा जाता है मैदान, और एक निश्चित भूभाग में फैला हुआ, इसलिए क्या कह दिया प्रदेश। और आपके तीनों विशेषताओं को जोड़ दिया और आपके लिए नाम आ गया पूर्वी मैदान से बन गया मैदानी प्रदेश के नाम से इसको जाना जाता है। और आगे बढ़े, ये वाला हिस्सा देखो सब आप, इस हिस्से को देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो हिस्सा है आपका ना तो पूर्ण रूप से आपके पूर्व में है और ना ही पूर्ण रूप से दक्षिण में, दोनों के बीच में ये हिस्सा देखने को मिलता है। इसलिए हमने मित्रों इसे एक नाम दिया और दोस्तों इसे आपके कह दिया गया दक्षिणी पूर्वी। हमने कहा दोनों दिशाओं के बीच में इसकी स्थिति मिलती है, इसलिए इसको हमने कह दिया दक्षिणी पूर्वी। और मित्रों पता चला यह जो प्रदेश था यह धरातल से मैदानों से ऊंचा उठा हुआ था और ऊपर से क्या था, समतल। तो मैदानों से ऊंचा उठा हुआ वह भूभाग जो ऊपर से समतल होता है उसे कहा जाता है पठार। तो हमने इसको कह दिया मित्रों पठार, और एक निश्चित भूभाग में फैला हुआ था इसलिए कह दिया प्रदेश। और तीनों विशेषताओं को जोड़ दीजिए, आपके सामने चार नंबर पर भौतिक प्रदेश आ जाएगा, दक्षिणी पूर्वी पठार से बन गया पठारी और प्रदेश के नाम से जाना जाता है। ये स्थितियां हुई आपके राजस्थान के चार भौतिक प्रदेशों की। तो आपको डायग्राम में भी दिख पा रहा है कि राजस्थान के जो चार भौतिक प्रदेश हैं, इन चारों भौतिक प्रदेशों का नामकरण उनकी विशेषताओं के आधार पर इनका नामकरण किया गया। अब इससे और आगे बात करते हैं। हमें देखने को मिला दोस्तों कि आपके पश्चिमी रेतीला जो प्रदेश है, इस पश्चिमी रेतीले प्रदेश में हमने समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाते हुए दोस्तों हमने एक रेखा का निर्माण किया और ये समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाते हुए हमने एक रेखा खींची। और ये जो काल्पनिक रेखा हमने खींची है ना दोस्तों, इस काल्पनिक रेखा को ज्योग्राफी की भाषा में एक विशेष नाम से भी जाना जाता है और कहा जाता है समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाते हुए खींची गई जो काल्पनिक रेखा होती है, यह आपके काल्पनिक रेखा कहलाती है समवर्षा रेखा।
सम का मतलब समान वर्षा वाले, सम वर्षा का मतलब समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाते हुए मैप के अंदर जो काल्पनिक रेखा खींची जाती है वह कहलाती है समवर्षा रेखा। अब कितनी वर्षा वाले क्षेत्रों को मिलाते हुए खींचा गया है तो पता चला 25 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों को मिलाते हुए खींचा है, इसलिए 25 सेंटीमीटर समवर्षा के नाम से जाना जाता है। अगर ये 50 सेंटीमीटर को मिलाते हुए खींचा जाता तो 50 सेंटीमीटर, 500 को मिलाते 500, 5 को 5, 10 को 10, जितने भी समवर्षा रेखा को मिलाते हुए इसको खींचेंगे वो उतने ही नाम से जानी जाएगी। अब इससे और आगे बढ़ते हैं, इसको मैं और अच्छी तरह समझाता हूं जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इस आपके समवर्षा रेखा के नीचे दोस्तों जितने भी आपको गांव देखने को मिलेंगे, इन गांवों में, इन स्थानों में, इन डाणियों में जो वर्षा की मात्रा मिलेगी वो मिलेगी 25। लेकिन इस लाइन के अगर आप पश्चिम में जाएंगे तो 25 से आपको वर्षा की मात्रा क्या मिलेगी, कम। और इस लाइन के इधर की तरफ जाएंगे तो 25 से वर्षा की मात्रा क्या मिलेगी, ज्यादा देखने को मिलती है। अगर आप बात करते हैं इसके इधर वाले पार्ट की, तो हमने कहा 25 से कम का मतलब तो बहुत ज्यादा कम हो जाएगी, और 25 से भी अगर कम वर्षा मिलती है तो इसका मतलब है यहां पर पानी की अत्यंत क्या है, कमी। और मित्रों जहां पर पानी की अत्यंत कमी होती है उस प्रदेश को कहा जाता है शुष्क। ज्योग्राफी के अंतर्गत आपको शब्द मिलता है शुष्क। शुष्क का मतलब है जल की कमी वाला क्षेत्र, तो हमने इसको कह दिया शुष्क। और हमें पता है रेत ये पूरा भरा हुआ ही यहां पर पूरे भाग में रेत ही रेत है, इसीलिए तो रेतीला कहा था हमने इसको। तो रेत की प्रधानता मिलने के कारण हमने इसे कह दिया रेतीला, और एक निश्चित भूभाग में है इसलिए क्या कह दिया, प्रदेश। और तीनों विशेषताओं को मित्रों हमने जोड़ दिया और हमारे सामने एक नाम आ गया, और नाम आ गया शुष्क रेतीला प्रदेश। जबकि हमने कहा इससे इधर आएंगे तो वर्षा कितनी होगी, तो बताया गया इससे इधर की ओर आएंगे तो वर्षा अरावली तक आते आते 50 हो जाएगी। कहने का मतलब 25 से 50 सेंटीमीटर यहां पर वर्षा मिलेगी, और 25 से 50 सेंटीमीटर वर्षा अत्यंत कम ना होकर कम होती है। तो अपन इसको पूर्णतः शुष्क ना कहकर, आपको है तो कमी, लेकिन इसको हम पूर्णतः शुष्क ना कहकर कह सकते हैं अर्ध शुष्क नाम दे सकते हैं। और दोस्तों इस वाले क्षेत्र में भी हमने देखा रेत तो है ही, और रेत की विद्यमानता होने के कारण इसे हमने क्या कह दिया, रेतीला। और एक निश्चित भूभाग था इसलिए क्या कह दिया, प्रदेश।
और आपके तीनों विशेषताओं को जोड़ दिया तो आपके सामने नाम आ गया अर्ध शुष्क रेतीला प्रदेश। अब एग्जाम का क्वेश्चन बताता हूं, सुनिएगा। एग्जाम में आरएस के अंदर आपने प्री के अंदर क्वेश्चन देखा होगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आपसे पूछा जाता है कि राजस्थान के पश्चिमी रेतीले प्रदेश को कितने भागों में डिवाइड किया गया है, और आप बताएंगे दो भागों में, एक शुष्क और एक अर्ध शुष्क। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि आपके पश्चिमी रेतीले प्रदेश को विभाजित करने वाली समवर्षा रेखा कौन सी है, तो 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा देखने को मिलती है। अब और आगे बात करते हैं कि 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है तो शुष्क, और 25 से ज्यादा होती है तो क्या कहलाता है, अर्ध शुष्क। अब हमने केवल शुष्क वाले भाग की बात की, तो शुष्क वाले भाग को भी हमने दो भागों में बांटा, और बांटने का जो आधार रखा वो रखा बालू का स्तूप, रेत के टीले। कि हमने देखा मित्रों कि आपके अगर थोड़ा सा गौर से देखते हैं तो हमें देखने को मिला ये जो भाग जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं, इस पूरे क्षेत्र में रेत के टीले नहीं पाए जाते हैं। जिस क्षेत्र को मैंने हाईलाइट किया है इस क्षेत्र के बारे में हम कहते हैं कि यहां पर रेत के टीले नहीं पाए जाते। तो मित्रों जहां पर रेत के टीले नहीं पाए जाते, अगर उस प्रदेश को लेकर आप बात करते हैं तो उसके बारे में एक शब्द बनता है कि इस प्रदेश को एक विशेष नाम से जाना जाता है, और इसे आपके कहा जाता है बालू का स्तूप। बालू का स्तूप का मतलब रेत का टीला, मुक्त प्रदेश के नाम से जाना जाता है। बालू का स्तूप मुक्त इसे मित्रों प्रदेश कहा जाता है। आप कह सकते हो कि रेत के टीले इस प्रदेश में नहीं पाए जाते, इसलिए यह प्रदेश बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश है। मुक्त का मतलब रेत के टीले नहीं होंगे वहां पर। जबकि इस हाईलाइट करने वाले के चारों तरफ ये जो व्हाइट वाला हिस्सा पड़ा है, इस पूरे भाग में रेत के टीलों की प्रधानता पाई जाती है, और रेत के टीलों की प्रधानता मिलने के कारण अगर आपके बात कर ली जाए तो आपके इसे क्या कहा जाता है, बालू का स्तूप युक्त प्रदेश के नाम से जाना जाता है। युक्त प्रदेश का मतलब रेत के टीले टीले सब। तो हम कह सकते हैं इस आधार पर कि साहब ये जो पूरा पश्चिमी रेतीला प्रदेश था, इस पश्चिमी रेतीले प्रदेश के अंतर्गत जो शुष्क रेतीला प्रदेश था ये इतना हिस्सा, इस शुष्क रेतीले प्रदेश को भी हमने दो भागों में मित्रों डिवाइड कर दिया है। एक तो बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश और एक बालू का स्तूप युक्त प्रदेश के नाम से जाना जाएगा। जहां पर मित्रों मुक्त आ जाता है तो आप थोड़ा सा ध्यान रखना, वहां पर नहीं पाए जाएंगे, और जहां पर आपके युक्त आ जाता है तो युक्त आते ही आप समझ जाना वहां पर प्रधानता देखने को मिलेगी ही मिलेगी साहब। और आगे बढ़े हम, और हमने पाया दोस्तों ये जो अर्धशुष्क था, इस अर्धशुष्क को भी आगे चलकर अध्ययन की दृष्टि से हमने चार भागों में डिवाइड कर दिया। और चारों का नाम अगर जानना चाहें तो नाम सुनेगा सब। चारों के नाम को लेकर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले देखा ये जो प्रदेश है ऊपर ऊपर वाला प्रदेश, यहां पर आपके एक नदी की प्रधानता देखने को मिलती है और उस नदी का नाम आप जानना चाहें तो उस नदी का नाम आपको देखने को मिलता है घग्गर नदी। और घग्गर नदी की प्रधानता मिलने के कारण हमने इसे मित्रों एक नाम दिया और इसे आपके नाम दे दिया घग्गर प्रदेश, घग्गर क्षेत्र आदि नामों से इसे जाना गया। और अगर आप इस घग्गर प्रदेश या घग्गर क्षेत्र को लेकर बात करें तो आप सुनेगा, घग्गर नदी की प्रधानता के कारण हमने इस भौतिक प्रदेश को नाम दिया घग्गर क्षेत्र, घग्गर प्रदेश या आपके नदी बहाव क्षेत्र को क्या दिया जाता है, बेसिन, घग्गर बेसिन के नाम से जाना जाता है। पहली बात। और जरा नीचे आए, इस प्रदेश को देखा तो पता चला इस प्रदेश को आपके बसाने का काम एक राजा ने किया और उस राजा का नाम था राव शेखा। राव शेखा के द्वारा इस प्रदेश को बसाया गया, इसलिए इस प्रदेश को आपके नाम दे दिया गया शेखावाटी प्रदेश के नाम से इसे जाना जाता है। तो आप कह सकते हो कि राव शेखा के द्वारा इस प्रदेश को बसाया गया, इसलिए इस प्रदेश का नाम क्या पड़ गया, शेखावाटी प्रदेश के नाम से जाना जाता है। आगे चलकर मित्रों इसी शेखावाटी प्रदेश के बारे में आप चर्चा करेंगे तो पता चलेगा इस शेखावाटी प्रदेश के अंदर आपके आंतरिक प्रवाह प्रणाली की नदियां बहुत ज्यादा मिलती है। आंतरिक प्रवाह प्रणाली की नदियों से तात्पर्य है ऐसी नदियां जो अपना जल महासागर तक या समुद्र तक नहीं पहुंचा पाती है और रास्ते में ही विलुप्त हो जाती है, रास्ते में ही सूख जाती है, वे नदियां आपके क्या कहलाती है, आंतरिक प्रवाह प्रणाली की नदियां कहलाती है। और ऐसी आंतरिक प्रवाह प्रणाली की नदियों की प्रधानता मिलने के कारण हमने इसे आंतरिक प्रवाह क्षेत्र के नाम से भी जाना है। आगे हम बात करते हैं इस वाले प्रदेश को। तो ये पूरा जो पश्चिमी रेतीला प्रदेश है, इस पूरे पश्चिमी रेतीले प्रदेश में ये वाला प्रदेश सबसे ज्यादा ऊंचाई पर देखने को मिलता है। और ऊंचाई पर मिलने के कारण मित्रों हमने इसे नाम दे दिया उच्च भूमि।
उच्च भूमि। और पता चला यहां पर जो जिला है उस जिले को बात करें तो उस जिले का नाम है नागौर। और इन तीनों विशेषताओं को आप जोड़ दीजिए तो आपके सामने जो नाम आएगा नागौर उच्च भूमि के नाम से ये देखने को मिलेगा। क्लियर है दोस्तों? और हम आगे बढ़ते हैं। यहां पर ये जो प्रदेश है इसमें हमने देखा कि यहां पर एक नदी की प्रधानता है और उस नदी का नाम है मित्रों लूणी नदी। और लूणी नदी की प्रधानता मिलने के कारण इस प्रदेश को आपके लूणी बेसिन के नाम से जाना जाता है। और मित्रों इसी लूणी बेसिन के अंदर अगर हम बात कर लें तो आपके एक भाषा भी बोली जाती है, गोडवाड़ी बोली। और गोडवाड़ी बोली के कारण इस लूणी बेसिन को गोडवाड़ प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। यह आपके हुआ आपके लूणी बेसिन या गोडवाड़ प्रदेश। तो देखिएगा आपके डायग्राम में आपको देखने को मिल रहा है कि संपूर्ण राजस्थान को हमने चार भौतिक प्रदेशों में बांटा और चार में नंबर एक पर है आपके पश्चिमी रेतीला प्रदेश, नंबर दो पर अरावली, नंबर तीन पर पूर्वी मैदानी प्रदेश और नंबर चार पर दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। इसके बाद आपके पश्चिमी रेतीले प्रदेश को 25 सेंटीमीटर संवर्षा रेखा के माध्यम से दो भागों में बांटा। एक का नाम तो शुष्क रेतीला प्रदेश और दूसरे का नाम मिलता है अर्ध शुष्क रेतीला प्रदेश। शुष्क रेतीले प्रदेश को दो भागों में बांटा गया, एक तो बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश और एक बालू का स्तूप युक्त प्रदेश। अब बात करते हैं अर्ध शुष्क की, तो चार भागों में घग्गर बेसिन, शेखावाटी प्रदेश, नागौर उच्च भूमि, लूणी बेसिन के नाम से इसको जाना जाता है। ये आपको स्थितियां देखने को मिली। अब मित्रों बात करते हैं अरावली की। तो मित्रों अरावली के बारे में जब हम चर्चा करते हैं तो हमें एक क्वेश्चन देखने को मिलता है कि अरावली को मुख्यतः कितने भागों में डिवाइड किया गया है, विभाजित किया गया है। तो दोस्तों पता चलता है कि अरावली को मुख्यतः आपके अगर बात की जाती है तो अरावली को मूलतः तीन भागों में डिवाइड किया गया है, तीन भागों में विभाजित करने का कार्य किया गया है। और तीनों भागों को लेकर बात करें तो सुनिएगा, ये वाला जो पार्ट है यह उत्तर दिशा में आपको देखने को मिलता है, इसलिए उत्तर दिशा में मिलने के कारण इस पार्ट को कह दिया गया उत्तरी और आपके नाम दे दिया गया अरावली, और इसका नाम मिल गया उत्तरी अरावली। जबकि दूसरे बात, दूसरे नंबर पर हम बात करें, ये वाला भाग दक्षिण दिशा में मिला, इसलिए दक्षिण दिशा में मिलने के कारण इसे मित्रों कह दिया गया दक्षिणी अरावली। और यहां पर ये जो पार्ट था ये आपके मध्य भारत, मध्य भाग में था, इसलिए इसको नाम दे दिया गया मध्य अरावली का नाम दे दिया गया।
क्लियर है दोस्तों? और अगर आप जानना चाहें अब तीनों को लेकर तो आप एक तो कह सकते हैं उत्तरी अरावली, दो नंबर पर कह सकते हैं मध्य अरावली और तीन नंबर पर कह सकते हैं दक्षिणी अरावली के नाम से जाना जाता है। तो अरावली का जो हमने विभाजन किया वो कितने पार्टों में किया? तीन पार्टों में, उत्तरी अरावली, मध्य अरावली और दक्षिणी अरावली। आगे चलकर जब आप इसको अध्ययन करेंगे तो एक छोटा सा पार्ट चार नंबर पर भी मिलेगा, आबू खंड के रूप से भी पढ़ने को मिलेगा। और हमने सब आगे की बात करना चाहिए तो थोड़ा सा इससे और आगे बढ़ते हैं तो हमें एक चीज और देखने को मिली दोस्तों, और वो हम बात करना चाहें तो आप देखिएगा, ये जो आपको देखने को मिलता है पूर्वी मैदानी प्रदेश, कि पूर्वी मैदानी प्रदेश का जो निर्माण है ना वो आपके तीन भागों में इसको बांटा गया है निर्माण को, और तीनों भागों के बारे में चर्चा कर ली जाए तो आप सुनिएगा इनके नाम के बारे में वो बात करते हैं। बताया गया कि ये वाला जो प्रदेश है, यहां वाला ये प्रदेश, इसका निर्माण जो हुआ ना वो आपके दो नदियों के द्वारा किया गया। एक का नाम तो रहा साहब बनास और दूसरी नदी का नाम रहा बाणगंगा। तो बताया गया कि बनास व बाणगंगा नदी के द्वारा इस प्रदेश का क्या हुआ मित्रों, निर्माण हुआ है। क्लियर है साहब? दूसरे नंबर पर हमें पता चला ये जो प्रदेश है इस प्रदेश का जो निर्माण हुआ है चंबल नदी के द्वारा हुआ है, और ये जो प्रदेश है इसका जो निर्माण हुआ है वो किसके माध्यम से हुआ है, माही नदी के माध्यम से। जिस मैदान का निर्माण बनास व बाणगंगा करती है उसको हमने बाकायदा नाम ही उसके नाम पर दे दिया गया और नाम दे दिया बनास व बाणगंगा का मैदान, बनास व बाणगंगा का मैदान। क्लियर है साहब? और अगर हम बात करना चाहें बनास व बाणगंगा का मैदान, ये बनास व बाणगंगा का मैदान कह दिया गया साहब इसको। दूसरे नंबर पर और आगे बढ़े तो हमें पता चला इस प्रदेश का निर्माण चंबल नदी ने किया है, तो मित्रों इसको नाम दे दिया गया है चंबल का मैदान। ये प्रदेश कहलाया चंबल का मैदान। क्लियर? और हमने देखा ये प्रदेश जो था इस मैदान का निर्माण माही नदी कर रही है, इसलिए मित्रों हमने इसका नाम रख दिया गया माही का मैदान। तो आप कह सकते हैं कि आपके ये जो पूर्वी मैदानी प्रदेश देखने को मिलता है, इस पूर्वी मैदानी प्रदेश का निर्माण नदियों के माध्यम से हुआ, इसलिए हमने इसको नदियों के आधार पर तीन भागों में बांट दिया। एक नंबर पर बनास व बाणगंगा का मैदान, दो नंबर पर चंबल का मैदान और तीन नंबर पर माही का मैदान के नाम से इसे जाना जाता है।
और हम आगे बढ़े तो हमें देखने को मिला इसके बारे में नेक्स्ट। इस प्रदेश को मैं थोड़ा हाईलाइट कर रहा हूं साहब। ये साहब मैंने इसको हाईलाइट किया और बताया गया ये जो प्रदेश है इस प्रदेश को बसाने का काम आपके हाड़ा राजा के द्वारा किया गया और हाड़ा राजा ने इसे बसाया, इसलिए मित्रों इसे नाम मिल गया हाड़ौती। पठार थाई, इसलिए इसको कह दिया गया पठारी, और आपके निश्चित भूभाग में फैला था इसलिए कह दिया प्रदेश। और सभी विशेषताओं को जोड़ दिया और नाम बन गया हाड़ौती पठारी प्रदेश। और आगे बढ़े, एक पार्ट और है जिसको मैं आपके हाईलाइट कर रहा हूं रेड कलर से। आप देख पा रहे हैं ये जो हाईलाइट किया है रेड कलर से, इसको लेकर हम बात करना चाहें तो आपके सुनिएगा। बताया जाता है कि यह जो आपके हिस्सा है ना, ये आपके मध्य प्रदेश के अंदर एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला है जिसका नाम है विंध्याचल पर्वतमाला। उस विंध्याचल पर्वतमाला का खंडित भाग राजस्थान में देखने को मिलता है, इसलिए इसे आपके विंध्याचल पर्वतमाला का भाग होने के कारण इसका नाम रख दिया गया विंध्यन। और लंबी पट्टी के रूप में देखने को मिलता है, अर्थात पट्टी बोलिए या कगार बोलिए, तो हमने कह दिया है लंबी पट्टी या कगार के रूप में, इसलिए कगार। और आपके निश्चित क्षेत्र की बात करते हैं तो आपके भूमि। और तीनों विशेषताओं को जोड़ दीजिए, आपके सामने नाम आ जाएगा विंध्यन कगार भूमि के नाम से दोस्तों इसे जाना जाता है। तो इस प्रकार आपको यह पता चला कि राजस्थान के कितने भौतिक प्रदेश हैं, उसके बाद उनके कितने उपभाग हैं, इनके बारे में, इनके नाम और लोकेशन के बारे में आपको पता चला। आगे चलकर मित्रों कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आसान काम है आपका। 10-10 5-5 लाइनें इन टॉपिकों के बारे में अलग-अलग के बारे में पढ़नी है। लेकिन एक बार दिमाग में ये फिट बैठ जाए कि यहां पर ये प्रदेश है, यहां ये प्रदेश है, यहां ये प्रदेश है, तो उसके बाद आपस में ये मिक्स होने की जो समस्या है ना वो खत्म हो जाएगी। एक बार मैं फटाफट रिपीट करता हूं सारा, आप सुनना, फिर एक एक को लेकर विस्तार से अध्ययन करेंगे कि संपूर्ण राजस्थान को चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया। पश्चिमी रेतीला प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश, पूर्वी मैदानी प्रदेश, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। पश्चिमी रेतीले प्रदेश को फिर दो भागों में बांटा गया, शुष्क रेतीला प्रदेश, अर्ध शुष्क रेतीला प्रदेश। शुष्क प्रदेश के दो भाग हुए, एक तो बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश और एक बालू का स्तूप युक्त प्रदेश। अर्ध शुष्क के चार भाग हुए, घग्गर बेसिन, शेखावाटी प्रदेश, नागौर उच्च भूमि, लूणी बेसिन। जबकि अरावली के प्रमुख तीन भाग हुए, उत्तरी अरावली, मध्य अरावली, दक्षिणी अरावली। पूर्वी मैदानी प्रदेश को भी तीन भागों में बांटा गया, बनास व बाणगंगा का मैदान, चंबल का मैदान और मित्रों माही का मैदान। दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश को दो भागों में बांटा गया, हाड़ौती पठारी प्रदेश और विंध्यन कगार भूमि के नाम से इसे जाना गया। अब बात करें इससे और आगे की, तो मित्रों इससे आगे हम नंबर एक पर एक भौतिक प्रदेश पढ़ेंगे जिसका नाम होगा पश्चिमी रेतीला प्रदेश, और इसकी चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए मित्रों जय हिंद, जय भारत।